नमस्कार, आपके तारे में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Praveen Mishra. आजकल लोग विदेश यात्रा को लेकर बहुत उत्सुक रहते हैं, हर कोई विदेश जाना चाहता है। पूछते हैं लोग कि हमारी कुंडली में विदेश जाने का योग है कि नहीं है। तो आज आपको इसी विषय पर विस्तार से बताएंगे कि कुंडली में कौन से भाव का स्वामी कहाँ बैठा हो तो विदेश जाने का योग बनता है। तो आप अपनी कुंडली देख करके खुद भी पता लगा सकें कि आपकी कुंडली में विदेश जाने का योग है कि नहीं। तो आज विदेश यात्रा पर विशेष चर्चा करेंगे। इसके साथ ही जानेंगे आज क्या है आपके तारे का संदेश, आपके नाम बताएंगे आपकी राशि के अनुसार, और हर राशि के लिए होगा एक शुभ रंग। और कार्यक्रम के आखिरी में बताएंगे आज का उपाय, जिसमें आपके लिए होगा एक महत्वपूर्ण उपाय। साथ ही आपके सवाल भी लेंगे। तो जल्दी से शुरू करते हैं कार्यक्रम। सबसे पहले बात आज के पंचांग की। 16 मई 2023 दिन मंगलवार, ज्येष्ठ मास चल रहा है, कृष्ण पक्ष है, द्वादशी तिथि रहेगी आज रात को ग्यारह बजकर छत्तीस मिनट तक, फिर त्रयोदशी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र रहेगा सुबह आठ बजकर पंद्रह मिनट तक, फिर रेवती नक्षत्र शुरू हो जाएगा। चंद्रमा मीन राशि में गोचर कर रहे हैं। भगवान सूर्य वृष राशि में विराजमान हैं। आज अभिजीत मुहूर्त का समय होगा सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट से दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक। जो भी शुभ काम, महत्वपूर्ण काम आपको करना है, आप अभिजीत मुहूर्त में करिएगा तो कार्यों के सफल होने की संभावना ज्यादा रहेगी। राहु काल का समय होगा दोपहर तीन बजकर इकतालीस मिनट से पांच बजकर तेईस मिनट तक। राहु काल शुभ नहीं माना जाता है, इसलिए राहु काल में कोई भी जरूरी काम ना करें। दिशा शूल है उत्तर दिशा, तो उत्तर दिशा की ओर लंबी दूरी की यात्रा ना करें। विदेश यात्रा की बात कर रहे हैं आज। कुंडली में अष्टम भाव से विदेश यात्रा का विचार किया जाता है। नौवें भाव से लंबी दूरी की यात्रा देखी जाती है और कुंडली में बारहवें भाव जो होता है वो विदेश जाने और विदेश में रहने की स्थिति के बारे में जानकारी देता है। यदि लग्नेश सप्तम भाव में हो और किसी शुभ ग्रह के साथ हो तो ऐसा व्यक्ति विदेश में रहता है। यदि तीसरे भाव में स्थित ग्रह नौवें भाव को देखे तो ऐसा व्यक्ति विदेश जाएगा, लेकिन कुछ समय बाद घूम फिरकर वापस आ जाएगा।
विदेश यात्रा के लिए कुंडली में और कौन-कौन से ग्रह जिम्मेदार होते हैं, क्या-क्या अनुकूलताएं होनी चाहिए, इस पर भी चर्चा करेंगे। पहले जान लेते हैं मेष, वृष, मिथुन और कर्क राशि का राशिफल। मेष राशि। मेष राशि वालों का मानसिक तनाव दूर होगा, शत्रुओं पर विजय मिलेगी, सुख सुविधाओं पर खर्च बढ़ेगा, क्रोध पर नियंत्रण रखना होगा, सेहत के मामले में लापरवाही ना करें। शुभ रंग लाल। उपाय, किसी गरीब को लाल फल का दान करें। वृष राशि। प्रोफेशन में सफलता का योग है, यात्रा से लाभ के अवसर मिलेंगे, धन लाभ के योग आपके लिए बन रहे हैं। किसी काम में आलस्य से बचें। रिश्तेदारों के मामले में ध्यान देने की जरूरत है। सेहत का अपने ख्याल रखें। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, आज किसी गरीब को लाल मिठाई का दान करें। मिथुन राशि। उलझे हुए मामलों को सुलझाने में आज आप सफल होंगे। भाग्य का साथ प्राप्त होगा। कारोबार में तरक्की मिलेगी। परिवार में सुख बढ़ेगा। यात्रा से आपको फायदा होगा। शुभ रंग हल्का हरा। उपाय, आज हनुमान चालीसा का पाठ अवश्य करें। कर्क राशि। प्रॉपर्टी से संबंधित फैसला बहुत सोच समझ कर करें। रुके हुए काम पूरे होंगे। परिवार वालों से सहयोग प्राप्त होगा। लंबी दूरी की यात्रा से बचना होगा। अपनी सेहत का ख्याल रखें। शुभ रंग केसरिया। उपाय, हनुमान जी की आरती करें। विदेश में बसने के योग कब बनते हैं? बहुत सारे लोग पूछते कि पंडित जी हम विदेश में रहेंगे कि नहीं रहेंगे। देखिए, यदि चौथा घर पीड़ित हो या उस पर अशुभ ग्रहों की दृष्टि हो तो ऐसा व्यक्ति घर से दूर रहता है, विदेश जाकर बस सकता है। यदि नौवें घर का स्वामी सातवें घर में बैठा हो और सातवें घर का स्वामी भी वहीं बैठा हो तो ऐसा व्यक्ति विदेश में व्यापार करता है।
यदि सातवें घर का स्वामी बारहवें घर में हो तो व्यक्ति कई देशों की यात्राएं करता है। कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी देंगे आपको विदेश से संबंधित। आपकी कुंडली में आप देख करके कैसे जानें कि आप विदेश में रहेंगे कि नहीं रहेंगे। पहले जान लेते हैं सिंह, कन्या, तुला और वृश्चिक राशि वालों का राशिफल। सिंह राशि, आपका सम्मान आज और बढ़ेगा, पूरे उत्साह से काम करेंगे, धन लाभ के रास्ते बनेंगे, नौकरी में तरक्की के अवसर प्राप्त होंगे, उधार लेन देन से बचना होगा। शुभ रंग लाल। उपाय, हनुमान चालीसा का पाठ करें। कन्या राशि, नेगेटिव बात करने वाले लोगों से दूर रहें, कार्य क्षेत्र में ध्यान देना होगा, प्रॉपर्टी से संबंधित लाभ होगा, विनम्र व्यवहार रखना होगा, व्यापार से जुड़े हुए काम बनेंगे। शुभ रंग बादामी। उपाय, हनुमान जी को फल का भोग लगाएं। तुला राशि, जीवन में सुख सुविधाएं बढ़ेंगी, भाग्य का साथ मिलेगा, परिवार में सुख बढ़ेगा, रोगों से छुटकारा प्राप्त होगा, खर्चों में बढ़ोतरी होगी। शुभ रंग क्रीम। उपाय, दुर्गा जी की आरती करें। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि वाले हर काम सावधानी से करें, कहीं दूर से शुभ समाचार मिलेगा, रिश्तेदारों से मतभेद हो सकता है, धन बचाने का प्रयास करें, किसी काम को लेकर तनाव रहेगा। शुभ रंग मरून। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें। अब वक्त हो गया है सवाल लेने का। सवाल ले लें, उसके बाद आपको बताएंगे विदेश में सम्मान प्राप्त होगा कि नहीं, ये कुंडली में कैसे देखते हैं। पहले लेते हैं सवाल। यदि आपके मन में भी कोई सवाल हो तो आप भी पूछ सकते हैं। उसके लिए आप अपनी बर्थ डिटेल, जन्म की तारीख, जन्म स्थान, जन्म समय लिखिए और सवाल लिखकर कमेंट में छोड़ दीजिए। वहां से हम आपके सवाल उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। अभी जिनका सवाल ले रहे हैं उनका नाम है रवि शुक्ला, रवि शुक्ला जी आपका सवाल ले रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा। रवि शुक्ला जी की डेट ऑफ बर्थ है 10 मई 1999, बारह बजकर अड़तीस मिनट, शाहजहानपुर, उत्तर प्रदेश का इनका जन्म है। रवि शुक्ला का सवाल है कि इन्हें नौकरी कब मिलेगी। रवि शुक्ला जी, जो आपने बर्थ डिटेल बताई है उस आधार पर आपकी कुंडली तैयार है। अभी आपकी कुंडली आपको दिखाते हैं। आपकी सिंह लग्न की कुंडली है और कुंभ राशि है। आपका जन्म शतविंशा नक्षत्र के तृतीय चरण में हुआ है। इस समय आपकी शनि की महादशा चल रही है जो दिसंबर 2022 से शुरू हुई है और ये दिसंबर 2041 तक चलेगी। और शनि की महादशा में शनि की ही अंतर्दशा चल रही है जो दिसंबर 2022 से दिसंबर 2025 तक चलेगी। तो आइए पहले आपकी कुंडली आपको दिखाते हैं, फिर बताते हैं नौकरी प्राप्ति का योग कब है। देखिए, आपकी कुंडली में जहां ये 5 नंबर लिखा हुआ है ये है सिंह लग्न, और सिंह लग्न का स्वामी सूर्य 25 डिग्री का बैठा हुआ है शनि और बुध के साथ भाग्य स्थान में। दसवें घर का जहां से हम जॉब देखते हैं उसका स्वामी है शुक्र, और शुक्र लाभ स्थान में बैठा हुआ है 7 डिग्री का। आपकी कुंडली के अनुसार नवंबर 2024 से अक्टूबर 2025 के बीच में जॉब प्राप्ति का बहुत अच्छा योग है। तो इस दौरान आपको जॉब मिल जाएगी। अभी से प्रयास करना शुरू कर दीजिए जिस क्षेत्र में आपको जॉब चाहिए। यानी आने वाला समय आपके लिए अच्छा है, प्रयास और बढ़ाने की ज़रूरत है। उपाय क्या करें, उपाय नोट करिए। पहला उपाय, प्रतिदिन दुर्गा चालीसा का पाठ करें, माँ दुर्गा की आरती करें। दूसरा उपाय, हर बुधवार के दिन भगवान गणेश के मंदिर जाइए, भगवान गणेश जी को हरे दूब घास की माला चढ़ाइए, बेसन के लड्डुओं का भोग लगाइए, उनसे प्रार्थना करिए कि आपकी इच्छा जल्दी पूरी हो। तीसरा उपाय, प्रतिदिन सुबह जल्दी उठें, स्नान करें, भगवान सूर्य को अर्घ दें और अर्घ देने के बाद एक बार हनुमान चालीसा अवश्य पढ़ें। तो ये जो आपको उपाय बताएं, ये उपाय करेंगे तो जो बाधाएं आ रही हैं वो दूर होंगी और बहुत जल्दी आपको जॉब मिल जाएगी।
चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं विदेश में सम्मान पाने का योग कुंडली से आप कैसे देखें। देखिए, यदि लग्नेश नवमेश के साथ या दसवेश के साथ केंद्र में हो तो जातक को विदेश में सम्मान मिलता है। केंद्र स्थान वो होते हैं जैसे लग्न, चौथा घर, सातवां घर या दसवां घर, ये केंद्र स्थान माने जाते हैं। तो यहाँ लग्नेश, नवमेश या दसमेश के साथ बैठा हो तो ऐसे लोगों को विदेश में सम्मान मिलता है। यदि बारहवें घर का स्वामी नौवें घर में हो तो ऐसे लोग विदेश में प्रॉपर्टी खरीदते हैं। यदि दूसरे घर का स्वामी बारहवें घर में हो तो व्यक्ति विदेश में खूब धन कमाता है, यदि दूसरे का बारहवें से संबंध बन जाए तो। ये जो सारी चीजें आपको बताई, ये कुंडली में आप देख करके पता लगा सकते हैं कि आप विदेश में रहेंगे कि नहीं रहेंगे, विदेश में सम्मान मिलेगा कि नहीं मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं धनु, मकर, कुंभ और मीन राशि की। धनु राशि, धनु राशि वालों का दिन अच्छा बीतेगा, रुके हुए काम पूरे होंगे, जीवन साथी से सहयोग प्राप्त होगा, धन प्राप्ति का योग बन रहा है, व्यापार में तरक्की मिलेगी। शुभ रंग बादामी। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। मकर राशि, मन में तनाव ना बढ़ने दें, वाणी पर नियंत्रण रखना होगा, लंबी दूरी की यात्रा से बचें। छात्रों को पढ़ाई में सफलता मिलेगी, सेहत का ख्याल रखना होगा। शुभ रंग आसमानी। उपाय, किसी गरीब को गुड़ का दान करें। कुंभ राशि, आपकी आर्थिक स्थिति बेहतर होगी, शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी, मन की चिंता दूर होगी, धन कमाने के लिए किए गए प्रयास सफल होंगे, जीवन साथी से संबंधों में मधुरता बढ़ेगी। शुभ रंग केसरिया। उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं। मीन राशि, सुख सुविधाओं पर धन खर्च होगा, किसी काम में आप व्यस्त रहेंगे, परिवार से सहयोग मिलेगा, परेशानियों से छुटकारा प्राप्त होगा। वाणी का प्रयोग सोच समझकर करना होगा। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, हनुमान चालीसा का पाठ करें।
अब वक्त है आज के उपाय का। यदि विदेश यात्रा में बाधा आ रही है तो ये उपाय करिए। बहुत सारे लोग विदेश जाना चाहते हैं, नहीं जा पा रहे हैं, तो ये जरूर करें। प्रतिदिन सुंदर कांड का पाठ करें। मंगलवार और बृहस्पतिवार के दिन पक्षियों को दाना खिलाएं। ये उपाय करना शुरू करिए, जो बाधाएं आ रही हैं वो दूर होंगी और विदेश जाने में आप कामयाब होंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।